हरो दोस्तों नमस्कार तो हम लोग अब इस्टार्ट करने जा रहें आपका क्लाइमेट लोजी एड़ एटमस्फेर जो एटमस्फेर है यह आपका क्लाइमेट लोजी कहीं टोपिक है ठीक है तो एक्चुल में जो एटमस्फेर है तो आपका यह अर्थ हो गया और अगर सही मायना में एटमस्फेर क्या बात किजिएगा तो पांस साथ किलमेटर उपर तक जो एस हो यह डेंस रहता है है तो एक्चुल में आपका यह अर्थ का एटमस्फेर आपका बांस से साथ किलमेटर तक और वीएंट सेंस में रहता है तो एक्चुल में क्या होता है कि आपके जो बायो डाइवर्सिटी है बायो डाइवर्सिटी में जितने भी आपके बरे जीव हैं वे एक क्लाइमेट लॉजिस्ट या मौसम भी ज्यानी है और इसमें आपका ट्री हो गया हुमन हो गया प्लांस हो गया और बाकी जीव जन्तु हो गया मेंट पॉइंट इसमें है आपका एडप्टेशन या समय के साथ बदलाव करना यह सब से मैंट पॉइंट है जो जीव समय के साथ है जो डिमांड है उसके साथ में अगर बदलाव नहीं करेगा तो यह एकजिस्ट नहीं करेगा इस ड्याइंस एक्मॉसfa newborn तो हम लोग भी हैं दोब में कब निकलते हैं कब में निकलना है उसके बारे में में देखते हैं हमारे जो गाउं में पहले के जयुआने में ये समें लोग कि आज पीतने कितना देरें में लुगा और उनकी जो आपका एक तरह से मश्याइभ भार पार वह शեպ तो इस फोत धें को सहीं निकलता सभा में कि आज का जुरसे इतने परसेंट है यह होगा इतना स्मीड होगा यह हम लोग कर रहे हैं डेटा के अधार पर जो मेटा डेटा एक तरह से बीग डेटा इनलेटिक जो कहा जाता है इसके लिए सुपर कंप्यूटर के ज़रत पढ़ती है तो वह चीज़ को लोग पहले अनुहोग के अधार पर ब तीनों में जो आपका फोरस्ट है वह अहां पत्ते गिरने लगते हैं सुखने लगता है और जैसे ही परसाद हर्याली हो जाएगी ठंडी में रहेगा और जैसे तेज गर्मी और वाटर के लेबल डाउन जाना शुरू होगा पत्ते अपना जारना सुरू करेगा क्यों क्यों होगा वाटर एफिलिबिल्टी है ही नहीं तो सुख जाएगा उसे अच्छा है कि जो अपने हैं उनको भी मानना शुरू कर देते हैं कि हम अपने आपको बचा कर रख सकें समझ रहें बाटको तो यहां पर यहां पर लागू होता है अब यहां पर एक तरह से कहा जाए तो जो क्लाइमेटलोजि की बात हम लों करते हैं तो क्लाइमेटलोजी क्या होता है साथ नंचाडिफिक स्टडी और कि आपके जो भी क्लाइमेट है उसका जोह हैसो सही तरीके से आपको अधियाण किया जाए यह से अकुलकत के बात है है कि चली हम चंदी किर्चा करते हैं अब यह होता है आपको कुछ आर दूसरा होता है क्वालिटेटिव इप लॉच च तो इसमें लोग जह सो बिग साइज को कंसिडर करते हैं और यहां पे आपको एक्तर से कहा जाए तो कोई निश्चित डेफिनिट रूल निकालना मुस्कित है लेकिन यहां पे जह सो आप रूल बना सकते हैं यहां पे आपको जह सो एक्सपेरिमेंटल के लिए चीज़ें भी ज्यादा ज्यादा से एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा और इंस्ट्रुमेंट भी आपको चाहिए है समझने बात को तो जब आपका नए नए इस्ट्रुमेंट आये तो क्वालिटेटिव के अप्रोच के तरफ बढ़े और एक डिफिनिट पैटर्न पर बढ़े ठीक है य हम लोग जैसो अपने मूल जो चीज है उस पर हम लोगते हैं अब यहां पर क्लाइमेट लोजी अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो आपको दो तीन चीजों के ध्यान रखना पड़ेगा तो हम इंसुलेशन के सबसे पहले बात करेंगे इसको है जैसो आत्पन बोलते हैं या कई की सुरिया तब भी बुला जाता है यह हम आपको पराद चुके हैं कि यह जैसो जब आता है तो सौट वेव में रहता है और जैसो यहां पर आपका और्थ इसको कैप्चर करता है और चैप्चर करेंगवारं में जब यह रेडियेट करता है तो लॉंग वेब के रूप में यहां रेडियेट होगा तो हम Sёт वेब के स्वेर रूप में गया और रेडियेशन जो होगा से यहां पर होगा जो आपका वेश फ सब्स प्र horse अप्लस भ्हेपर है इसको क्या करेगा? capture करेगा और जब capture करेगा तो temperature को Earth के चारों तरफ बैलेंस करेगा तो यह आपका Earth हो गया और यह इसका बाइमंडर हो गया यह धर आपका सुरज हो गया यह atmosphere यह atmosphere हो गया यह atmosphere हो गया और यह आपका Earth हो गया जब आया तो यह short wave था और जब यहां से return हो रहा है तो यह long हो रहा है और इससे जैसे हमारे बाइमंडल का temperature maintained है और इसके कारण जयसो जीव जगत है यहां पे अब यही चीज़ के बात करें मून पे अगर हम बात करते हैं तो वहां पे आपको बीरल आपको यहां पे क्या है atmosphere है बहुत ज़्यदा हवा नहीं है less dense air है यह sun है यह आया जब radiate हुआ तो यह capture ही नहीं कर पाता है यहां पे temperature balance नहीं हो पाता है तो आपको यहां पे जहां सूरज रहेगा यहां पे 400 degree celsius हो जाएगा और इधर माइनस में 200 degree celsius हो रात में नेगटी में चला गया दीन में चला तो इसमें कैसे आदमी survive करेगा लेकिन हमारे यहां क्या है हमारे यह temperature balance मालेजे की आपका 25 degree celsius है average है तो maintain है वो तो यहां जो है आपको life को एक तरह से जिलाने में आपका overall यह मदद कर रहा है तो हमने आपको यहां पे समझा दिया कि insulation आपको temperature maintenance में कैसे मदद कर रहा है अब यहां पे थुरा सा हम बात करेंगे आपको आपको co2 and global warming ठीक है तो आपका co2 and global warming अगर हम चर्चक करते हैं यहां पे तो आपको पता है कि अर्थ है यह प्रोपर एस्पेर हो गया अब देखिए अब आपका सूरज तो कुछ इधर है बहुत दूर है और आपका कि अधर है अधर है। कि यह सौर्ट विप के रूप में आया और यह ट्रोपोय स्फेर जो है आपका तो यहां से यह रिटर्न होगा अगर यहां पर सी ओ टू की मात्रा बरती है कि मात्रा बरती है तो क्या होगा तो इस एडिया में इधन मेरे ख्याल से दिखने रहा आपको यहां पर टेंपरेचर को बढ़ते यहां पे आपको पोल्स है यहां की जो ग्लेसियर है क्योंकि आपको पता है कि लैंड जो है और सर्फिस पे तो अब यहां पे यहां ग्लेसियर मेल्ट हो करके इधर आना सुरू होगा एक्वेटर के साइड में हाँ और यहां के लोग यह सो डूब करना सुरू होंगे और यह लेंड हो गदो अधर खूलना सुरू होगा है यह क्यों हो रहा क्यों कि आप यहां पि मेंटेन था सीई वो तुकी मात्रा उसको आपने अन्बैलेंस किया तो सिस्टम है जो पूरा पूरा सिस्टम ही अन्बैलेंस होना शुरू हो जाएगा और क्लाइमेट चेंज शुरू हो जाएगा ठीक है कि जो आपका ट्रोपो एस्पेर है वह आपको एक तरह से डेंस है सियो टू की मात्रा यहाँ पर पॉइंट जिरो थिरी परसेंट है ओके सियो टू कैप्चर अर्थ रिडियेशन को और मैंटेन टेंप्रेचर सियो टू जो है तो टेंप्रेचर को यहाँ पर कैप्चर करके और टेंप्रेचर को मैंटेन करने की कोशिस करता है ठीक है तो अब यहाँ पर क्या होगा कि तो डे टाइम में जहाँ आपको ज्यादा लॉंग में उग रहेगा नाइट के बनिस पर इसी को कहा जाता है अब यहाँ पर जो में पॉइंट है कि यह ज्यादा रिलीज कर रहा है और नाइट में क्या होता है कम रिलीज कर रहा है तो अब यहाँ पर एक चीज और है इसको समझ लेते हैं हम लोग मन लिजिए कि आपका आपका जो प्लेन है वह इस एरिया में उड़ता है प्लेन जो आपका इस एरिया में उड़ता है तो माल लिजिए कि एक प्लेन यह है और प्लेन बी है ठीक है और इसका डारेक्शन प्लेन एक डारेक्शन जो है एक का डारेक्शन जो है तो इस डारेक्शन में और दूसरे का डारेक्शन इसमें है और आपको पता है कि और्थ का रोटेशन जो है इस डारेक्शन में और जो यह यह ज्यादा होगा तो जन्रल लोग क्या करेंगे यहां पर कि अर्थ इधर उल्टा जा रहा है तो इसमें ज्यादा फ्यूल खर्चा होगा लेकिन ऐसा नहीं है यहां पर क्या होगा कि दोनों में समान फ्यूल खर्चा होगा, पुछ ये क्यों कि अर्थ के गर्विटी में तो ओर रहे है, अर्थ गर्विटी के भार्त नहीं ऊँख रहे हैं, तो यह EARTH के बाइवंडल में ऊद़ रहे हैं, मतलब इन पर activity भी लग्रही है तो जब और की ग्रविटी लग रही है तो यहां पर फ्यूल जो है सो समान रुप से खलचा होगा यहां पर याद रखिएगा यहां कोस्टन जो है सो इंटर्विव में आप से पूछा जा सकता है क्योंकि इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा क्योंकि यह जो सर आर्थ की ग्रविटी में होने के कारण दोनों में जो फ्यूल का पंजम्शन होगा वह समान होगा ठीक है अब हम लोग चलते हैं यहां पर अब हम बात करेंगे हैं यहां पर काउंटर रेडियेशन की है अ कि अकृण ग्यान होगा रेडिये यहां यहां रेडिये ख्यां टॉ तक झाणिवेड़ इस सम्टनर ग्यां इस वे चोलते हैं? अब हैं आप रेडियेशन की यहां वह जट रेडियेशन के हैं? कि अब यहां पर क्या होगा देखिए समाज लेजे पहले अर्थ है इड़ी है और इन आइट है यह जैसो दोनों सौट वेव में आ रहा है यह लॉंग वेव यहां से निकल रही है तो नाइट में आपका यह नहीं रहेगा सन नहीं है दिन में तो सन है तो यह हमारा रेडियेशन ऐसे जा रहा है कि यहां पे आपका ऐगा थंपरिचर से और नाइट में यहां निकलना बंद व्यूंद और लेकिन ओपर एक फ़ृ टेंपरिचर यह और नीचे अई से नीचे आने लगती है क्यों क्योंकि प्रिधिवी के नीचे यहां पर सर्फेस इस एक समझेर बात को इससे क्या है कि टेंप्रेचर जो आपका मेंटेन रहता है तो यह important point है इसको not down कर ले जगा तो यहाँ पर सबसे पहले इससे क्या होता है temperature यहाँ से balance मेंटेन रहता है दूसरा point यह है कि कि था जा कर दो Department कर दो है तो कि अभिवाबस के अवह मेंटे इसस्थार है पόςक सतर्म तो यहां पर एक तरह से कहा जाए तो और यह एक लॉंग वेव है क्योंकि जा रहा हो भी लॉंग वेव है और आ रहा हो भी लॉंग वेव है तो यहां पर यह लॉब है तो आप इसको रिफर्जेंट कर देंगे तो आपको अच्छा नमर मिल जाए गा जलिए हम लोगा भाटते हैं अज़ी हम लग यहाँ पर है अगर अधि कर नुख कर देकर दो कि कार्वन साइकल के बारे में कि कार्वन साइकल क्या होता है देखिए सिवो टू जो एयर में है उसको कौन लेगा उसको ट्री लेगा जिसको और यह पोडियूस है इसको कहा जाता है आपको कि प्राइमरि पोडियूसर कहा जाता है उसके बाद मैं इसको अपको जो इससे बायो मास्क बनेगा अधर क्रियेटर है जीव जैसो इसको खाएगा जो भी आपका यहां से मैटरियल बना है उसको दूसरा जीव खाएगा और जब यहां से दूसरा जीव खाएगा फिर जो हैसो यहां डेड़ करेगा मरेगा समय के साथ ने डेड़ होगा फिर क्या होगा या डिक्य होगा और जब दिक्य होगा तो यहां पर आगया और यहां पर एक तरह से कहा जाए ट्री भी यहां पर देथ होगा भी रिटर्न होके यहीं पर आएगा और यह अभी झी हो अगर अगर खा रहा है यहां अखर फूलेगा तो भी यहीं पर कर leichter a निर्मान होडा या कईए की आपको co2 और स्भी कर्क है यह जए सुल कार्गो ईड्रेड बनाते हैं ं एफिर हख़ी चर्टा रहाता है तो यहां पर मैं जो जो फेक्टर है यापका वह क्या है तो हम मैं यहां पर चुख है करने के लिए मैं फेक्टर है वह किसए करता है इसको इस तीसको को में ध्यान लखना है कि what is the main factor अब हुम लोग यहां पर नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे आपको ग्लास हाउस के बारे में अग्यान अग्यानग ग्लास हाउस क्या है कि अग्यान अग्यान ने कि अग्यान ने लिए जोग दो धुश्ट आप अब देखिए आपको पता है कि यह एक आपका ग्लास हाउस है अब यहां पर सन का रेज जब आएगा इसका नेचर क्या है सौट वेव है उक रेचर इसका सौट वेव है यह इसके अंदर आएगा जब अंदर आएगा तो कही न कहीं पड़ेगा पढमें उसको और सोसित करेगा और जब हैसोसित करेगा जब रिटर्ण होने केक्वीस करेगा तो रिटर्ण नहीं होपायेगा मैं तो अब रिटर्ण होपाएगा तो बाहर टेमप्रेचर माइनस में 10 डिगरी सेल्सियस है कि गए बाहर temperature minus में 10 degree Celsius है minus 10 degree Celsius है और अंदर temperature हो गया अबको 10 degree Celsius तो यहां क्या हुआ यह capture हो गया glass house में क्या होता है कि लॉंग वेव क्याप्चर टू मैंटेन टेंप्रेचर बैलेंस ओके तो ग्लास हो जेनरली जो है the last का बना होता है आज है । यह कि यह मौन्टेनियस इंद्याइम बना है पूलता है बना रहेगा या आर्टिक रिजन में बना रहेगा लॉंग वेब यहां से एस्केप नहीं होता है ठीक है नो एस्केप लॉंग वेब और उसके बार में तूँँग मैं टेंप्रेचर इंसाइड दा ग्लास हाउस यहां पर टेंप्रेचर में जो बैलेंस रहता है या बना के रखता है इसलिए चुकि यहां पर खेती की जाती है या राने के लिए लोग इस टाइप की घर बनाते हैं जो कि हाई अल्टिटूड पर है या हाई लैटिटिटूड वाली अरिया में यहां टेंपरेचर कम है वहां पी इस टाइप भी बहर बनाए जाते हैं डैटीज कॉल दा ग्लास हाउस ओके नेक्स्ट कंसेप्ट अपका है कि गोल्ड के बारे में थोरा सा देख लेते हैं यह जब बन होता है तो यहां पर कि मात्रा हमारे अक्मस्पेर में बढ़ाएगा तो यहां पर कि मात्रा करके और टेंपरेचर को बढ़ा देगा तो बहुत की मात्रा अगर आप चेंज करेंगे तो गलोबल वार्मिंग शुरू हो जाएगी इसलिए आज की देख में कहा जा रहा है कि इसको बैंद किया जाए या बंद किया जाए ताकि हमारे अट्मस्पेर में जो कंपोजीशन है वही बना रहा है उसमें बहुत ज़्यादा छेल खानी नहीं हो उसके बाद में नेक्स्ट आपका है CO2 का डिस्ट्रिबूशन के अगर आप बात करते हैं तो यहां पर तीन चीज़ पर ग्लोबल लेबल पर आप देखिए रिजनल देखिए और लोकल देखिए ग्लोबल रिजन में अगर आप देखते हैं तो यहां पर आपको नॉर्थ इस्ट इवेसे हो गया वेस्ट इवरोप हो गया और इस्ट में आपका चाइना हो गया रिजनल लेबल पर देखते हैं आपको तो देला ही हो गया मुंबई हो गया और लोकल लेबल पर देखें अगर हम तो आपका कोई प्लांट हो गया तो यहां पर आपका यह नॉर्थ अमेरिका हो गया यह आपका इवरोप हो गया और यहां जो एसे एसी यह हो गया यह ग्लोबल लेबल पर हो गया कॉंटिनेंट वाइस देखें तो यहां पर यहां पर दिस्टिविशन देखने को मिलेगी नेक्स्ट पॉइंट वहां रहा है यहां पर सीवर्टू जो है आपका गुट और सीवर्टू बैड मतलब कि सीवर्टू गुड है और कहीं पर सीवर्टू बैड है तो उसके बारे तो यहां पर गुट की बाद करते हैं तो आपको यहां पर कि अगत यह जो है जो बायो मांस प्राइब होता है यह क्या करता है कि प्रकास और सीवर्टू लेते हैं तो ज्यादा मातरा मिलेते हैं तो बायो मास्की मातरा बढ़ती है मतलब आउर्पूट जो एक तरह से कहा जाए तो क्रॉप आउर्पूट यहां से बढ़ जाता है ठीक है तो इसा कहा गया है इकार के हिसाब से महाराश्टरा में जैस आपको कफास यहां कोटन का पोड़क्शन 40 परसेंट इंक्रीज कर दिया है डियू टू सी ओटू के बलने के कारण कितना परसेंट डिर इस दो 40 परसेंट इंक्रीज वैड क्यों है वैड इसलिए है यह जो एस आपको ग्लोबल वार्मिंग कर रहा है और इसके बाद में हो में हो रहा है है क्लाइमेट चेंज हो रहा है और मांसून के पैटर्न में चेंज आ रहा है यह जो हैसा आपका बैड हो गया बैड जो थोट है यह है अब उसके बाद में नेक्स हम लोग देखते हैं यहाँ पर कि इसको रोकने के लिए क्या क्या किया जा रहा है भाई कार्बन सिंकिंग का मतलब यह हुगा कि कार्बन की कंजम्शन ओसन में और लेंड पर तो ज्यादा फेर पहुदे लगाईए यह ओसन में तो अलग अलग तरीके से कैसे भी माइक्रो अर्गनिजम को बढ़ा करके इसको कम किया जा यह बात होती है उसके बाद में इसकी रेम कि तो आपको इंवार्मेंट नेशन इनवार्मेंट प्रोग्राम हो गया उसके बाद में जैसे आपको क्योटो प्रोटोकॉल हो गया इस टाइब के चीज़ें जो है आपको यहां पर इसको रोकने के लिए चलाई जा रही है ठीक है इसके बारे में हम लोगों ने यहां पर बात किया ओके तो इस लेशन में इतना ही है